हेलो एवरीवन, आज है 16 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Alok Industries के बारे में। सत्ताईस रुपए का शेयर है, साढ़े तीन परसेंट के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिली थी और अब तो इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स भी सामने आ चुके हैं जो कि उतने अच्छे नहीं हैं और ना ही उतने बुरे भी हैं। तो वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि रिजल्ट्स कैसे हैं और इस रिजल्ट के क्या मायने निकाल सकते हैं हम। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सत्ताईस रुपये का शेयर है Alok Industries का और अगर देखा जाए तो Alok Industries वो कंपनी है जहां पर अगर तेज़ी आती है और जब भी ये 27 से 30 की रेंज में जाता है, प्रॉफिट बुकिंग आती है, दोबारा शेयर टूटता है, 24-25 के नीचे जाता है और आस और 20-22 के आसपास से दोबारा सपोर्ट मिलता है, दोबारा दौड़ना शुरू करता है। स्विंग ट्रेडिंग के लिए ये शेयर काफ़ी बेहतरीन है और थोड़ा सा बायस हो जाएगा, लेकिन हाँ कई बार मैंने खुद यहाँ पे स्विंग ट्रेडिंग करी है, लेकिन मैंने हमेशा कहा है कि Alok Industries को मैं कभी भी पच्चीस रुपए के ऊपर नहीं खरीदूंगा, लेकिन जब भी वो मुझे 20-21 की रेंज में मिलेगा तो डेफिनेटली मैं वहां पर बाइंग की कोशिश करूंगा। अगेन मैं कह रहा हूं ये मेरा ऑब्जर्वेशन है, आपका अलग हो सकता है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप इसके बेसिस पर ही ट्रेडिंग करना शुरू करें, ठीक है। तो आप अगर चार्ट को ऑब्जर्व करोगे तो जब भी ये शेयर बीस रुपए की रेंज में आया है, प्रॉफ इस यहाँ पर हमें से अच्छी खासी बाइंग देखने को मिली है, लेकिन जब भी ये शेयर सत्ताईस से ऊपर निकला है हमें प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली है। यहाँ पर नतीजे के बारे में बात करें उससे पहले अगर देखें तो मिड कैप शेयर है, चौदह हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम भी अच्छे हैं, एक करोड़ सत्तर लाख से भी ज़्यादा के वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहे हैं। पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग है प्रमोटर के पास, और प्रमोटर कौन है? मुकेश अंबानी इसके सबसे बड़े प्रमोटर है, रिलायंस इंडस्ट्रीज प्रमोटर है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। हालांकि ये दिसंबर क्वार्टर की होल्डिंग है, अभी भी मार्च क्वार्टर की होल्डिंग आई नहीं है। जैसे ही वो होल्डिंग आएगी डेफिनेटली हम उसके बारे में भी बातचीत करेंगे। अब लौटते हैं हम रिजल्ट्स के ऊपर। तो देखो Alok Industries को तकरीबन तीस करोड़ का लॉस हुआ है और ये खराब क्यों है? पहला रीजन खराब होने का, क्योंकि पिछले क्वार्टर में Alok Industries को सिर्फ नौ लाख का ही लॉस हुआ था, सिर्फ नौ लाख का लॉस था, जो कि काफ़ी अच्छा था, ठीक है। और एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था कि इस क्वार्टर से शायद ये कंपनी प्रॉफिट में आ जाएगी, क्योंकि उससे पहले के क्वार्टर में ये कंपनी पाँच सौ करोड़ चार सौ करोड़ के क्वार्टरली लॉस कर रही थी। तो जब इनके लॉस धीरे धीरे ग्रेजुअली कम हुए, नौ लाख पर आए, तो लग रहा था कि अच्छा शायद थोड़ा बहुत अब अच्छा हो सकता है, लेकिन इस क्वार्टर में भी उनतीस करोड़ का लॉस हो गया, जो कि खराब है, लेकिन उतना भी खराब नहीं है, क्योंकि देखो जो बड़े बड़े लॉसेस थे वहां पर, उससे ये धीरे धीरे बाहर आ रहा है। यहाँ पर अगर आप देखो तो इनके, आप देखो इनके रेवेन्यू पर सबसे पहले अगर मैं आपको ले चलूं, ठीक है, तो इनका रेवेन्यू 3000 करोड़ के आसपास का था 2020 फाइनेंशियल ईयर में, और 2021 में 3800 करोड़ था। लेकिन 2022 में ये 7300 करोड़, 7300 करोड़ का इनका रेवेन्यू, जो बहुत बड़ा रेवेन्यू है पिछले 4 साल के मुकाबले, तो ये बहुत अच्छी बात है कि कंपनी के रेवेन्यू बढ़ रहे हैं। अब जाते हैं प्रॉफिट पर, तो कंपनी ने 2021 में 5675 करोड़ का लॉस किया था। अब फाइनेंशियल ईयर 2022 में इनका लॉस हुआ 207 करोड़ का, ठीक है। लॉस लॉस होता है, ठीक है, लेकिन फिर भी वो कम हुआ, और स्पेशली पिछले दो क्वार्टर में ये लॉस और ज़्यादा कम हुआ। अगर हम बात करें दिसंबर क्वार्टर में तो सिर्फ 9 लाख रुपए का लॉस था, और अभी, अभी मार्च में ये सिर्फ 26 से 27 करोड़ का हुआ है। तो दो क्वार्टर में मिलाकर इनका जो लॉस है वो मुश्किल से 27 करोड़ बनता है। तो हालांकि उससे पहले के क्वार्टर में लॉस ज़्यादा थे, अब धीरे-धीरे लॉस कम हो रहे हैं। एक्सपेक्ट हम ये करेंगे कि फ्यूचर में कंपनी के रेवेन्यू और ज़्यादा बढ़े और लॉसेस जो है वो धीरे-धीरे कम होगी, कंपनी प्रॉफिट में आए। अभी एक दो क्वार्टर और देना पड़ेगा इसको। और अच्छी बात मेरे हिसाब से यही है, रेवेन्यू इनके बहुत तेज़ी से इंक्रीज हुए हैं, डबल हुए हैं भाई साहब, और ये इसी रफ्तार से बढ़ेंगे आने वाले दिनों में, क्योंकि, क्योंकि सरकार बहुत ज़्यादा पुश कर रही है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को, सरकार इंसेंटिव वगैरह भी प्रोवाइड करवा रही है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी प्रोडक्शन पे ध्यान दे, प्रोडक्शन करे और इंडिया के बाहर भी अपने सामानों को बेचे, क्योंकि डिमांड तो है, डिमांड है। और यही वजह थी कि हम उस डिमांड को, जब कोविड आया था इंडिया में, हम उस डिमांड को फुलफिल नहीं कर पा रहे थे, और उसकी वजह से जो टेक्सटाइल वाले ऑर्डर्स थे जो यूरोपियन कंट्रीज से आते थे, बाकी कंट्रीज से आते थे, वो इंडिया की बजाय पाकिस्तान को चले गए, बांग्लादेश को चले गए। और बांग्लादेश टेक्सटाइल में भैया बहुत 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 आगे निकल चुका है अभी, और इंडिया भी चाहती है कि भैया देखो उनसे तो पीछे नहीं रहना है हमको, और डेफिनेटली आने वाले समय में सरकार बहुत ज़्यादा पुश करेगी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को, ताकि भैया जो ऑर्डर्स वगैरह है वो हमको ज़रूर मिले। और आने वाले समय में डेफिनेटली इन कंपनियों में आपको पुश नज़र आएगा। Alok Industries देखो रिजल्ट्स उतने अच्छे तो नहीं है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो हो सकता है कि कुछ दिनों के लिए Alok Industries के शेयर की थोड़ी बहुत पिटाई हो, लेकिन अगर वो पिटाई होगी तो और शेयर आपको तेईस रुपये के आसपास मिलेगा, बाईस तेईस के रेंज में मिलेगा, तो खरीदारी के मौके भी वहाँ पर बनते हुए नज़र आ सकते हैं। क्योंकि Alok Industries का जो बेहतरीन सपोर्ट की मैं बात करूं, जिस प्राइस पर सपोर्ट है आलोक, Alok Industries का, वो यहाँ पर है। अगर आप देखो कोविड में भी वो उतना ज़्यादा, आप देखो कोविड में तो चलो तेज़ी ही आई थी यहाँ पर, लेकिन ये टूटा नहीं था। अगर आप देखो तो 18-19 से बढ़िया स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, वहाँ से हर बार तेज़ी दिखाई है इसने। इस बार भी रिजल्ट की वजह से अगर गिरावट आती है और 22 के आसपास मिलता है, धीरे धीरे आप खरीदने की शुरुआत कर सकते हो और अच्छा सपोर्ट आप कह सकते हो कि 19 और 20 की रेंज का है, बेहतरीन सपोर्ट है वहाँ पर। Alok Industries खरीदारी करने का सही मौका है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। होल्डिंग की जैसे कि हम बात करें, ज़्यादातर होल्डिंग प्रमोटर के पास ही है, लेकिन हालांकि दिसंबर क्वार्टर की होल्डिंग है। लेटेस्ट होल्डिंग जैसे ही अपडेट होगी डेफिनेटली वीडियो बनाकर हम उसके बारे में भी चर्चा करेंगे कि भैया म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक और एफआईएस ने क्या गेम खेला है और रिटेल इन्वेस्टर को माल चिपकाया गया है या उनसे माल खरीदा गया है। तो Alok Industries की सबसे बड़ी खबर यही थी कि नतीजे आए हैं, उतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन मेरे हिसाब से उतने ख़राब भी नहीं हैं, क्योंकि कंपनी का पूरा सालाना ऑब्जर्वेशन अगर हम देखें तो कंपनी ने इवेंचुअली पैसा बनाया है, मतलब रेवेन्यू में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली भी है और सरकार की तरफ से भी इस सेक्टर को आने वाले समय में काफ़ी ज़्यादा इंसेंटिव वगैरह भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो नज़र होनी चाहिए यहाँ पर। और अगेन कहूँगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जाके खरीद लो इसको अभी के अभी, अगेन इस प्राइस पे तो मैं कभी ना खरीदूँ इसको 27, 28 और 30 की रेंज में। तो मैं ये मानता हूँ कि 25 के ऊपर Alok Industries को खरीदना नहीं चाहिए, लेकिन अगर 22 की रेंज में मिल रहा हो तो वहाँ पर स्विंग ट्रेडिंग के लिए रिस्क लिया जा सकता है। और अगर कंपनी दोबारा प्रॉफिट में आ जाती है, प्रॉफिट कमाना शुरू करती है, तो लॉन्ग टर्म के लिए भी यहाँ पर सोचा जा सकता है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Alok Industries के बारे में और टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को लेकर आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.